हमारे मन में कोई घटा और भाग नहीं होता, सिर्फ जोड और गुणा होता है। मैं नकारात्मक विचारों को हटा कर सिर्फ सकारात्मक विचार रखूंगा। आपको शुबकाम ना हैं पर ये नहीं हो पाएगा। आपको बस थोड़ा ध्यान देना होगा कि ये काम कैसे करता है। आप देखेंगे कि आप जो हैं और जो आपने एकर्ठा किया है उसमें फर्क है। देखिए, जिस तरह ये सवाल पूछा गया है और जैसे इसका आम तोर पर उतर दिया जाता है, उससे लोग सोचते हैं कि नकारात्मक और सकारात्मक विचार जैसा कुछ होता है। वे नकारात्मक विचारों को हटा कर सिर्फ सकारात्मक विचार रखना चाते हैं। ऐसे लोगों से मैं बस 10-15 सेकंड का एक प्रयोग करने को कहूंगा। वे जबरदस्ती अपने मन से एक विचार हटाएं, जैसे अगले 10 सेकंड तक, बंदर के बारे में मत सोचिए, बंदर का विचार न करने की कोशिश करें, आप देखेंगे कि आप बंदरों से भरे हुए हैं, तो मैं कह रहा हूँ कि ये आपके मन का स्वभाव है, क्योंकि इस म मन के होते हुए, नैतिक और धार्मिक शिक्षकों ने सिखाया है कि बुरी चीजों के बारे में मत सोचो, तब से वे हमेशा यही करने लगे, आप मन को ऐसे बिलकुल नहीं संभाल सकते, इसके लिए आत्मग्यान जरूरी नहीं है, अगर आप दो मिनिट आखें बंद करें, तो आप जान जाएंगे कि आप इस मन के साथ कोई जबरदस्ती नहीं कर सकते, तो मैं बुरे विचार हटाना चाहता हूँ, इस दिशा में कभी मत जाहिए, क्योंकि आप जो हटाना चाहेंगे, वो आपका गुण बन जाएगा, वो हमेशा हवी रहेगा, तो मुझे क्या करन चाहिए, बात ये है कि मन की बुन्यादी प्रक्रिया को समझे बिना, क्योंकि अमारा मन, इंसानी मन, धर्ती का सबसे जटल कम्प्यूटर है, सभी सूपर कम्प्यूटर्स भी इसी से निकले हैं, अब ऐसा है, तो क्या ये ज़रूरी नहीं है कि हम इसके काम करने का तरीका स अगर आप मुझसे पूछें, तो इसका एक सरल पहलू ये है कि हमारे मन में कोई घटा और भाग नहीं होता, सिर्फ जोड और गुणा होता है, अगर आप इससे कुछ हटाना चाहेंगे, तो ये कहेगा एक और, अगर आप बहुत जोर देंगे, तो ये कई गुणा हो जाए ऐसे मन में आप अच्छा और बुरा पहचान कर उन्हें हटाने की कोशिश मत कीजे, सबसे पहले हमें ये समझना होगा, कि आपका ये मन और शरीर आपकी सेवा के लिए ही है, आपका जीवन महत्वपून है, शरीर और मन वे साधन है, जिने हमारी सेवा करनी चाहिए, अगर आप किसी गाड़ी में बैठे हैं, तो उसे वहीं जाना चाहिए, जहां आप जाना चाहते हैं, अगर वो अपने हिसाब से चलने लगे, तो उसका फाइदा क्या है, वो सिर्फ परिशानी होगी, फिलहाल दुर्भाग्य से ज्यादातर मनुष्य, इंसानी मन की इस शांदार संभावना को एक परिशानी, एक समस्या की तरह अनुभव कर रही हैं, ये आपके पास मौझूद सबसे सुन्दर चीज है, बस आपको इसके काम करने के तरीके पर थोड़ा ध्यान दीना होगा, सबसे पहले यही करना होगा, इसी कारण हम एक सरल सी चीज, इशा क्रिया ले ये आपके सभी विचारों और भावनाओं और शारीरिक प्रक्रियाओं का जोड नहीं है, आप इन सबसे परे हैं, अगर आप अपनी आँखें बंद कर लें, तो कुछ नहीं देखता, पर आप मौझूद होते हैं, आप अपनी आँखों की खिड़की से बाहर देखते हैं, पर आँखें बंद कर लेने पर आपका अस्तित्व खो नहीं जाता, आपका अस्तित्व तब भी होता है, तो अपने विचारों और भावनाओं से परे भी आप मौझूद हैं, तो जो जीवन आप हैं, उसका अनुभव करने की जरूरत है, ऐसा क्यों है कि अपने होने के सब सबसे महत्वपून पहलू को आप अपने अनुभव में नहीं आने दे रहे, फिलहाल हमारे जीवन का सबसे महत्वपून पहलू है कि आप और मैं समय जीवित हैं, बस यही है, मैं क्या सोच रहा हूँ, आप क्या सोच रहें, यह महत्वपून नहीं है, हमें समय जिन्दा है यही महत्वपून है, तो यह महत्वपून है कि आप अपने भीतर बुनियादी जीवंतता पर ध्यान केंद्रित करें, तब आप देखेंगे कि आप और आपकी विचार प्रक्रिया के बीच एक दूरी आ गई है, अपनी मानसिक प्रक्रिया और शारिरिक प्रक्रिया से दूरी बना लेना, यही कश्टों का अंत है, क्योंकि इंसान केवल दो तरह के कश्टों से गुजरता है, शारिरिक कश्ट और मानसिक कश्ट, जब आप खुद के और मन के बीच, खुद के और शरीर के बीच थोड़ी दूरी बना लेते हैं, तो यह दुखों का अंत है, इसे हर नहीं तो आप सोचते रहेंगे, मैं बुरे विचार हटा कर सिर्फ अच्छे विचार रखूंगा, मेरी शुपकामनाएं पर ये नहीं हो पाएगा, 100 प्रतिशत ये काम नहीं करने वाला, क्योंकि कोई विचार हटा नहीं सकता, उन्हें कुछ समय तक टाला जा सकता है, तो बहुत महत्वपून है, सबसे पहले आपको समझना होगा कि आपका गुसा, नाराजगी, आपका जो डर है, जो भी नकारात्मक्ता आप पैदा करते हैं, आम तोर पर नाराजगी और गुसा हमेशा किसी दूसरे की ओर होते हैं, पर हमें समझना होगा कि ये जहर हम खुद प परेंगे, तो हमें ये समझना होगा, जहर से मेरा मतलब है, आज आप इसकी जांच करा सकते हैं, फिलहाल आपका खुन कैसा है, फिर पांच मिनट तेज गुसा करें और अपने खुन की जांच कराएं, उसमें कई नकारात्मक्तत्व होंगे, आप वाकई खुद को जहर दे रहे हैं, तो क्या आप जहर पीना चाहते हैं, बिल्कुल नहीं, अब मैं क्या करूँ, ये सवाल एक तरह की मजबूरी से आ रहा है, कुछ मत कीजे, बस आराम से बैठिये, और बस जीवन प्रक्रिया पर ध्यान दीजे, शायद आपके दिल की धरकन या आपकी सांस, शायद जीवत होने की अनुभूती, आप कितने समवेदन शील या बोध पाने की काबलियत रखते हैं, उसी के हिसाब से कुछ चीजें, शरीर की कोई समवेदना, आपकी सांसें, दिल की धरकन या कुछ और, कुछ ऐसा लें, जो आपको जीवन का संकेत देता हूँ, बस उस पर कु मांसिक ऐस तबे वस तदा